वेलकम टू विनीज मिल्स में आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड मलाई रोल यह मिठाई खाने में जितनी टेस्टी है बनाने में उतनी ही आसान है और देखते ही खाने वाले के मुह में पानी आ जाता है तो चलिए शुरू करते हैं ब्रेड मलाई रोल बनाना इसके लिए दो एक चमज शकर एड करेंगे और एक चमज इलैची पाउडर रेड करेंगे अब इन सब को अच्छे से बॉइल होने देना है उसके बाद मैंने एक कब दूद में थोड़ा सा एक चमज कस्टड पाउडर घोल कर रेडी करका रखा था वह इसमें हम एड कर देंगे इससे इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आजाता है वेनीला फ्लेवर आजाता है और बस अब कस्टर्ड पकने दख हमें इसे को करना है बस दो या तीन मिट में यह हमारा पक करेडी हो जाता है इसो कंटीनियू हिलाना है हमें देखे कि कैसी अच्छी मलाई भी आ गई इसके उपर बस यह अच्छा से कोख हो गया अब अब हम उनको गेस की फ्लेम आफ कर देना है अब जब तक हमारा दूद ठंडा होता है तब तक हम अब अपनी मलाई रोल की तैयारी कर लेते हैं एक बावल में हम तीन चम्मच फ्रेश मलाई लेंगे उसमें हमने एक चम्मच इलेची पावडर एड करना है और दो चम्मच मिल्क पावडर एड करना है एक चमच पीसी हुई चीनी डालेंगे बस सब को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर शक्कर आपको कम लगती तो थोड़ी उसकी क्वाइंटिटी बढ़ा सकते हैं अबस अम बने यहां पर पांच ब्रेड की स्लाइस ली है मैं छोटे वाले ब्रेड रोल बना रही हूं इसलिए मैं छोटी ब्रेड ली है आपके पास बड़ी ब्रेड हो तो आप वह भी बना सकते हैं उसको बीच में से कटके दोपीस कर दीजिए गा फिर इसके सब ब्रेड के हमने किनारे को कट कर लेना है उसके बाद जो भी हमने मलाई का मिक्चर बना कर तयार किया हुआ था वह पूरी ब्रेड पर अच्छ से स्प्रेड कर देना है ताकि ब्रेड अंदर से फ पोल्ड कर दिया बस अब जो हमने दूद उबाल के रेडी करा हुआ था कस्टड वाला वो ठंडा हो गया अब तक है अब सब ब्रेड के उपर हमें उसको दूद को डालना है बस पूरे अच्छ से डिप हो जाएंगी अंदर एक दम मुह में गुल जाने वाली इसी सौफ्ट मिठा ही रेडी हो जाएगी ना अगर यह थोड़ी देर में वह सुख जाता है तो आप थोड़ा सा दूद उपर ओर एड कर सकते हैं बस उपर से अपने मन चाहिए ड्राइव फूट से उसे अच्छ से गार्निश कर लिजिए मैंने यह पर पिश्टा की कत्रन डाली है आपके पैस जो ड्राइव फूट अवईलेबल आप उपस डाल सकते हैं देखी है ना जवा मिठे